हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आज के न्यूज़ अपडेट में। तो न्यूज़ अपडेट थोड़ा बड़ा लेकिन प्रिसाइज होगा, मतलब ये कि हर न्यूज़ कवर की जाएगी लेकिन बहुत ही छोटे लेवल पर, सिर्फ उसकी एक ओवरव्यू आपको दी जाएगी। और सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले डिस्क्लेमर, यहाँ पर कोई भी फाइनेंशियल एडवाइस आपको नहीं दी जा रही है। क्रिप्टो में इन्वेस्टमेंट आपको अपने एनालिसिस के बाद ही करनी है। मार्केट बहुत ही रिस्की और ऊपर नीचे जाती है, तो अपनी मनी, अपना पैसा अपने रिस्क पर लगाएँ। तो चलिए चलते हैं न्यूज़ अपडेट की तरफ। तो न्यूज़ अपडेट में सबसे पहले जो न्यूज़ कवर कर रहे हैं वो है यहाँ पर Disney की। तो Disney ने भी अपना मूव जो है वो मेटावर्स की ओर ले लिया है और उसने अप्रूवल भी ले लिया है यूएस से पेटेंट का कि वो एक वर्चुअल वर्ल्ड सिमुलेटर जो है वो अपना बनाने जा रहे हैं Disney का। तो Disney, जैसे कि आप जानते हैं, जहाँ जहाँ पर भी Disney के आ, ये अगर हम बात कहें कि Disney का जो एक, अपना एक एरिया होता है डिज्नीलैंड, तो वैसा ही कुछ यहाँ पर हो सकता है कि वो मेटावर्स में भी लेकर आएँ। अगली न्यूज़ की बात करें तो Binance ने ओएसिस इकोसिस्टम जो है उसको बैक किया है, 200 मिलियन डॉलर यहाँ पर वो फंड जो है वो लगाया है। अभी Binance की जो वीसी फर्म है उनका जो एक तरीके से अगर फोकस की बात करें तो वो वेब थ्री टेक्नोलॉजीज पर है, डीफाई के ऊपर है, और जो क्रॉस चेन कैपेबिलिटीज हैं कि मल्टीपल जो ब्लॉकचेन्स हैं उनके अंदर एक इंटरऑपरेबिलिटी आ जाए कि एक से दूसरे में जो स्वैपिंग है वो ईजिली हो जाए, तो उसके ऊपर है। तो यहाँ पर उसी को देखते हुए उन्होंने ओएसिस इकोसिस्टम के ऊपर अपना पैसा जो है वो यहाँ पर लगाया है। FTX के जो फाउंडर हैं उन्होंने हांगकांग ऑर्गेनाइज्ड, हांगकांग की गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइज्ड एक जो कॉन्फ्रेंस थी उसमें बोला है कि जितने भी रेगुलेटर्स हैं अक्रॉस एशिया या अगर ग्लोबली भी बात करें तो उनके अकॉर्डिंगली एक यूनिफाइड क्रिप्टो फ्रेमवर्क बनाना चाहिए कि जहां पर सारे के सारे जो कंट्रीज हैं वो मिलकर एक ही फ्रेमवर्क बनाएं जिसके बेस के ऊपर यहाँ पर एक जो पूरा क्रिप्टो का इकोसिस्टम है वो चल पाए। उनके अकॉर्डिंगली बाकी जो एसेट्स हैं उनके ऊपर भी बना है तो डिजिटल एसेट्स के ऊपर भी सेम ही एक तरीके का जो फ्रेमवर्क है वो होना चाहिए। कॉइनबेस और पेपल ये दोनों मिल गए हैं टेक्सबिट के साथ, और उन्हीं के साथ साथ जो Binance डॉट यू एस है वो भी। तो यहाँ पर वो क्रिप्टो टैक्स फॉर्म जो है उनको फ्री दे रहे हैं कि भाई क्रिप्टो की जितनी भी टैक्सेसिंग टैक्सेशन रिलेटेड जो भी क्वेरीज या जो भी काम करने हैं यूएस वालों को, तो वो सारे यहाँ पर वो टेक्सबिट के नेटवर्क के साथ जुड़कर इजीली कर पाएँ। अगली न्यूज़ की बात करें तो Binance ने एक और फॉर्मल सेंट्रल बैंक एग्जीक्यूटिव को यहाँ पर हायर किया और इस केस में उन्होंने वो चाहते हैं कि जो कॉमन कॉमनवेल्थ का इंडिपेंडेंट स्टेट्स हैं वो और उसके साथ साथ रशिया और यूक्रेन, इन सभी जगहों पर वो अपने पैर पसारें। तो इसके लिए वो यहाँ पर इस एग्जीक्यूटिव को लेकर आए हैं और रेगुलेटरी फ्रेमवर्क बनाना चाहते हैं सो that कि इन सारी कंट्रीज के वो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क को पूरे अच्छे तरीके से फॉलो कर सकें और अपने पैर वहां पर पसार सकें और वो मार्केट अपनी एक्सपेंड कर सकें। ब्लॉक जॉब पोस्टिंग, तो ब्लॉक जो है वो अब कंपनी का नाम हो चुका है जो स्क्वायर थी पहले। अब यहाँ पर जो कंपनी है स्केयर नहीं स्केयर नहीं थी पहले हाँ स्केयर ही थी। तो यहाँ पर जो कंपनी है वो बहुत सारी जॉब होल्ड जॉब पोस्टिंग जो है उन्होंने करी है और ये सारी जॉब पोस्टिंग जो है वो रिलेटेड है कि बिटकॉइन का जो ओपन सोर्स बिटकॉइन माइनिंग के सिस्टम लेकर आने और हार्डवेयर वॉलेट लेकर आने की बात कही थी जैक जैक ने लास्ट ईयर Jack Dorsey जो उसके जो सीईओ थे तो उन्होंने यहाँ पर वो सारी सारे के सारे काम करने के लिए अपनी एक जॉब पोस्टिंग निकाली है कि वो सारे काम करने के लिए वो बंदे हायर कर रहे हैं सो that कि 2022 में उन पर काम हो और जितनी मैक्सिमम पॉसिबल वो एप्लीकेशंस लॉन्च कर पाएँ वो कर दें। अगली न्यूज़ की बात करें तो एसोसिएटेड प्रेस काफ़ी बड़ी एक ग्लोबल न्यूज़ फर्म है तो उन्होंने अपनी एक लॉन्च करने की बात करिए कि वो पॉलीगन बेस अपनी फोटोग्राफी एनएफटी कलेक्शन जो है वो लॉन्च करेंगे, जिसमें अभी एट प्रेजेंट वो स्पेस के रिलेटेड, वॉर के रिलेटेड और क्लाइमेट के रिलेटेड जो फोटोग्राफिक उनके पास कलेक्शंस हैं उनको एज एन एनएफटी कलेक्शन वो लॉन्च करेंगे। और उन्होंने जो डेट दी है उन्होंने बोला कि जैन इकतीस दो हज़ार बाईस से उनकी जो एनएफटी कलेक्शन है वो लॉन्च होनी स्टार्ट हो जाएँगी। अगली बात करें तो बिलियनियर जो इन्वेस्टर हैं बिल मिलर, उन्होंने बोला है कि उन्होंने अपनी 50 परसेंट नेटवर्थ जो है उसको बिटकॉइन में लगा दिया है। 2014 में उन्होंने सबसे पहले लगाया था और उसके बाद जब बिटकॉइन तीस हज़ार पे गया था वहाँ पर उन्होंने बहुत बड़ी रकम जो थी वो लगाई थी। तो अगर बात करें प्रेजेंट की तो वो काफ़ी बेनिफिट में चल रहे हैं, लेकिन उन्होंने जो बाकी यूथ है उनके लिए उन्होंने बोला है कि मिनिमम आप एक परसेंट का जो अपना नेटवर्थ जो है आपकी उसका एक परसेंट मिनिमम जो है वो बिटकॉइन में लगाएँ या क्रिप्टो में लगाएँ, सो that कि आने वाले टाइम पर आप इसका बेनिफिट ले सकें। अगली न्यूज़ यहाँ पर सेगा जो बहुत बड़ी गेमिंग कंपनी है, तो उन्होंने पहले बोला था कि वो एनएफटी कलेक्शंस को इंक्लूड करेंगे अपने गेमिंग्स में, लेकिन अब वो इससे बैकआउट कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि वो अब ये जो एक्सपेरिमेंट्स थे एनएफटीज के वो उससे बंद कर रहे हैं। अगली न्यूज़ की बात करें तो यूके के जो लॉ मेकर्स हैं उन्होंने बोला है कि वो क्रिप्टो और डिजिटल एसेट्स ग्रुप एक बना रहे हैं सो that कि जो रेगुलेशंस बने वो ये सपोर्ट करे कि कहीं इसके चक्कर में, रेगुलेशंस के चक्कर में इनोवेशन जो है वो ना किल हो जाए। तो उनके अकॉर्डिंगली वो एक ग्रुप बना रहे हैं और इस ग्रुप में इस तरीके से रेगुलेशंस लेके आई जाएँगी सो that कि क्रिप्टो का जो जो ब्लॉकचेन की जो बेस टेक्नोलॉजी है वो कहीं गुम ना हो जाए और उसी के साथ साथ बाकी जो यूजर्स हैं क्रिप्टो के वो भी बेनिफिट में ही रहें। अगली न्यूज़ एल सल्वाडोर ने कहा है कि वो और ज़्यादा जियोथर्मल एनर्जी रिसोर्सेज लगाएँगे सो that कि वो अपने आप को एक बिटकॉइन सिटी में बना सकें और पावर जो उन, उन्होंने जो अपनी बिटकॉइन सिटी का प्लान आउट किया है उसको वो पावर भी दे सकें इन नई एनर्जी रिसोर्सेज से। अगली न्यूज़ की बात करें तो Binance एक ऑफिशियल स्पॉन्सर हो चुका है अफ्रीका कप ऑफ नेशन का एफकॉन 2021 का, जो कि एक अगर बात करें तो सॉकर का टूर्नामेंट है जिसमें जो कि 9 जनवरी से लेकर 6 फेब तक चलेगा कैमरून में। तो वहां पर हर जगह जो Binance की होर्डिंग्स हैं वो लगी होंगी और भी बहुत कुछ होगा। और इसके चलते अब Binance भी उस चीज़ पर उतर चुका है जो FTX और कॉइनबेस यहाँ पर लगातार पहले से ही करते आ रहे हैं कि वो ऐसे जो इवेंट्स हैं उनकी एक तरीके से आप ये कह सकते हैं कि नेमिंग राइट्स या जो भी मार्केटिंग राइट्स है वो यहाँ पर वो एक्वायर कर रहे हैं पैसे देकर, सो दैट कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को उनका पता चल चल सके और उसी के साथ साथ क्रिप्टो के बारे में भी पता चल सके और वो अपनी इन्वेस्टमेंट कर सके। तो अब Binance जो है वो हर एंगल से अपने पैर जो है वो पसार रही है। हम देख रहे हैं कि यहाँ पर एफकॉन में भी वो पैसे लगा रही है, उधर वो नया एग्जेक्टिव लेकर आ रहे हैं जहाँ पर वो सीआईएस और रशिया और यूक्रेन में अपना पैर पसारने की बात कर रहे हैं। 200 मिलियन डॉलर भी उन्होंने ओएसिस नेटवर्क में दे दिए हैं। तो दैट मींस अब Binance के साथ साथ बीएनबी का जो कॉइन है उसको भी काफ़ी बढ़िया रिस्पांस मिलेगा मार्केट अप जाते ही। तो मार्केट अभी अप जा चुकी है, बयालीस हज़ार क्रॉस कर चुकी है, लेकिन एक बार फिर से नीचे गिर सकती है जब न्यूज़ आप तक पहुंचेगी। तो देखने वाली बात होगी कि उस टाइम क्या स्टेटस रहता है बिटकॉइन की वैल्यू का। अगली बात करें तो एस्टोनिया जो है उन्होंने ऑफर किया है कि वो क्रिप्टो के एक्सपीरियंस को यूएस के साथ शेयर कर सकते हैं। एस्टोनिया जो है उन्होंने एक तरीके से अपनी कंट्री में रेगुलेट कर दिया था क्रिप्टो करेंसीज को, तो वो अब चाहते हैं कि अपना एक्सपीरियंस यूएस को बताएं सो दैट कि यूएस भी अच्छे बेटर वे में क्रिप्टो करेंसीज को रेगुलेट कर सके और जो भी रेगुलेटरी फ्रेमवर्क वो बनाना चाहते हैं वो अच्छे तरीके से बना सकें। तो फ्रेंड्स ये थी आज की न्यूज़ अपडेट, कैसी लगी ज़रूर बताइएगा और उसी के साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करें सो दैट कि आपको चैनल में जितने भी वीडियोस आ रहे हैं वो भी अच्छे से मिल जाएं और उनके नोटिफिकेशन भी टाइमली मिले अगर आप बेल नोटिफिकेशन का आइकन क्लिक करते हैं। तो मिलेंगे अब आपसे अगले न्यूज़ अपडेट में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।